Dear students, good morning. Welcome in my online lecture of discrete mathematics. Students, आज हम बात करेंगे लॉजिक सर्किट्स कैसे हम कंस्ट्रक्ट करते हैं, कैसे ड्रॉ करते हैं किसी बुलियन एक्सप्रेशन के आधार पर। तो ये जो एग्जाम्पल हैं ये क्वेश्चन के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट हैं और किस तरीके से एग्जाम में आते हैं उसके बारे में आज हम डिस्कस करेंगे। आइए देखते हैं पहला एग्जाम्पल क्या है। एग्जाम्पल नंबर वन की अगर हम बात करें तो एग्जाम्पल इस तरीके आएगा, construct
मैंने पढ़ाई करो चाहे टीवी देखो
construct
mummy के
circuits for the following Boolean expressions. Okay, ये दो हैं हमारे पास। First Q equal to A B complement plus A complement B and second is
उसके भी बैठेंगी और पर्दा भी करेंगी फिर कुर्सी अलग
Q A A plus A B plus A C plus B C. इन दो एग्जाम्पल्स को हम देखेंगे आज। देखते हैं आइए कैसे इन्हें हम ड्रॉ, इस, इनका सर्किट कैसे ड्रॉ करेंगे।
या ऐसे करें।
फर्स्ट का सॉल्यूशन देखते हैं सबसे पहले। तो सबसे पहले हम ये देखेंगे कि ये दोनों एंड गेट को बना रहे हैं डॉट प्रोडक्ट, उसके बाद इन दोनों का और गेट बनेगा। तो सबसे पहले हमें एक एंड गेट बनाना होगा। Okay, AND gate A and क्या है, बी कॉम्प्लीमेंट, क्या है, बी कॉम्प्लीमेंट। तो कॉम्प्लीमेंट होगा तो यहाँ पर हम नॉट गेट लगाएंगे पहले, तभी तो कॉम्प्लीमेंट बनेगा बी। यहाँ तो हमने बी लिया, डायरेक्ट बी कॉम्प्लीमेंट तो लेंगे नहीं, तो यहाँ तक तो बी रहेगा, यहाँ आकर ये कॉम्प्लीमेंट हो जाएगा। तो इसका आउटपुट क्या हो जाएगा, ए बी कॉम्प्लीमेंट। इसी तरीके से अब क्या है, ए कॉम्प्लीमेंट बी, तो एक एंड गेट हम और ड्रॉ करेंगे।
ओके, और ए कॉम्प्लीमेंट है यहाँ, क्या है, ए कॉम्प्लीमेंट। तो हम ए तो ये है, यहाँ से डायरेक्टली इसको ले लेंगे और यहाँ कॉम्प्लीमेंट है तो नॉट गेट इसमें ऐड करेंगे तो ये ए कॉम्प्लीमेंट हो जाएगा और बी है तो बी यहाँ तो डायरेक्ट है, यहाँ से हम डायरेक्ट बी इसमें ले लेंगे एंड गेट में। तब इसका आउटपुट क्या हो जाएगा, ए कॉम्प्लीमेंट बी। ओके, और फिर ये और गेट के द्वारा दोनों जुड़े हुए हैं, किसके द्वारा, और गेट के द्वारा। तब इन दोनों का क्या हो जाएगा हमारा और गेट, यानी प्लस का साइन है तो और गेट, ठीक है, तो और गेट के थ्रू हम इन्हें ऐड कर देंगे, ठीक है, ऐड करेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा, ये A B complement plus A complement B, ठीक है। और यही हमें ड्रॉ करना था। इसमें ये हमारा एंड है क्योंकि ये डॉट है दोनों के बीच में, ठीक है, और जब प्लस होता है तब और गेट का यूज़ करते हैं, ये ध्यान रखना। तो ये हमारा जो क्यू इक्वल टू ये क्या आ जाएगा, क्यू आउटपुट जो है, ठीक है। इस तरीके से ये हमारा इस वाले बुलियन एक्सप्रेशन के लिए फर्स्ट के लिए लॉजिक डायग्राम हमारा ये ड्रॉ हो जाएगा। Then second का सॉल्यूशन देखते हैं। सॉल्यूशन सेकंड, इसमें क्या है, A A plus A B plus A C plus B C. तो सबसे पहले क्या है, हमें एंड गेट बनाने होंगे, ए ए के लिए, ए बी के लिए, ए सी के लिए, बी सी के लिए, ठीक है। तो चार एंड गेट बनेंगे। तो सबसे पहले हम पहला क्या है, ए ए, तो ए को हम दो बार जनरेट करेंगे। किस तरीके से, एक बार ये हो जाएगा और एक बार ये हो जाएगा, इस तरीके से दो बार जनरेट करेंगे तो ये हमारा आ जाएगा A A. Then second और गेट में क्या है, ए बी, तो सेकंड और गेट जब ड्रॉ करेंगे तो ए बी, ठीक है। तो, तो हम क्या करेंगे, ए यहाँ से लेंगे ठीक है, ये क्या है, ये ए है, ए यहाँ से आ जाएगा, क्लियर। और बी एक और इनपुट हम यहाँ बी लेंगे, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा A B, A B and है और ये एंड गेट, ठीक है। Then ए सी के लिए तो एक एंड गेट और बनेगा हमारा, ठीक है, ए सी के लिए, ठीक है। तो ए फिर यहाँ से कनेक्ट करेंगे, ये इस ऐसे करने का मतलब ये इसके ऊपर से आया, ठीक है, और सी फिर से लेंगे, ओके, ए सी हो जाएगा। फिर then अब लास्ट में क्या है, बी और सी, तो बी हमने ये लिया है तो यहाँ से हम इसको बी ले लेंगे, ओके, और सी के लिए हम यहाँ से ले लेंगे सी, ये भी एंड गेट है, तो ये हो जाएगा बी सी। ये चार हमारे एंड ऑपरेटर एंड गेट के थ्रू ये, यानी अब इन चारों का प्लस, यानी ये चारों हमारे और गेट से कनेक्टेड होंगे। तो और गेट से कनेक्टेड होंगे तो उसके लिए हम प्लस का साइन है, चारों और गेट से कनेक्टेड होंगे। इस तरीके से चारों और गेट से कनेक्टेड हो जाएंगे। और कनेक्टेड होने के बाद जो आउटपुट आएगा वो क्या आएगा, A A plus A B plus A C plus B C. इस तरीके से ये दूसरा डायग्राम ड्रॉ होगा। अब एक क्वेश्चन का पैटर्न और है, किस तरीके से एग्जाम में आ सकता है वो देखते हैं। Example, draw the Logic circuit, draw the logic circuit which realizes the Boolean expression E इसके लिए x one comma x two comma x three के लिए क्या होगा, x one x two x three plus x one complement dot x three complement plus x one complement plus x two complement. ठीक है, इसे हम with inputs x one comma x two x three ये इनपुट है एंड आउटपुट ई। ठीक है, इसे हम नेक्स्ट पेज पे सॉल्व करेंगे। अब देखिए इसे सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले हम ये देखेंगे तीन इनपुट हैं, तो सबसे पहले एंड गेट के साथ हैं ये, ये क्या है x one x two x three, ठीक है, एंड गेट के साथ। तो एंड गेट के साथ हमारे तीन इनपुट आ जाएंगे। सबसे पहले x one x two and x three, x one x two और एक्स थ्री। ठीक है, तो यहाँ पर यह आ जाएगी value x one x two x three. ठीक है, अब दूसरा क्या है, दूसरा है हमारा x one complement dot x three complement. ठीक है, एक एंड गेट और बनेगा, ठीक, इस तरीके से एंड गेट, एंड गेट से कनेक्टेड होंगे ये एक्स वन कॉम्प्लीमेंट और x three dot x three complement. ठीक है, ये तो इसके लिए एक्स वन को हमने यहाँ से लिया, कॉम्प्लीमेंट है तो है नॉट गेट लगाएंगे, और एक्स थ्री को यहाँ से लिया, कॉम्प्लीमेंट है तो नॉट गेट लगाएंगे। इस तरीके से यहाँ आ जाएगा x one complement dot x three complement. Next है हमारा एक्स वन कॉम्प्लीमेंट और x two complement.
एंड तो एक्स वन कॉम्प्लीमेंट तो हम यहाँ से इसे ले लेंगे, ठीक है। और एक्स थ्री कॉम्प्लीमेंट के लिए, एक्स टू कॉम्प्लीमेंट के लिए हम क्या करेंगे, एक्स टू है ना, एक्स टू के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ से लेंगे और कॉम्प्लीमेंट है तो नॉट गेट लगाएंगे, इसमें ऐड कर देंगे, तो ये हो जाएगा X one complement dot X two complement. अब ये प्लस में है, तीनों और के साथ कनेक्टेड हो जाएंगे, ठीक है, और गेट के साथ, और जो हमारा आउटपुट है ई वो आ जाएगा। ई क्या है, X one dot X two dot X three plus X one complement plus X three complement plus X one complement dot X two complement. ये हमारा डायग्राम हो जाएगा। तो आज के वीडियो लेक्चर में स्टूडेंट्स इतना ही। Okay, thank you.